Hello dear student, how are you? I hope all of you are good and all of you are doing great. तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं bst class twelfth का लेसन सेवन, जिसका नाम है निर्देशन यानी कि directing. इस वीडियो में हम लोग directing के मोस्ट इंपॉर्टेंट फिफ्टी यानी पचास mcqs को मैं आप लोगों को हिंदी और इंग्लिश में समझा दूंगा और यही पचास में से ही जो है आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। अगर आप इन पचास का पचास mcqs को अच्छा से कर लेते हैं तो इससे आपका बुक भी कवर हो जाएगा, आपका मॉडल पेपर कवर हो जाएगा, आपका previous year model paper, previous year P Y Q, हर चीज जो है ये पचास mcqs में सॉल्व हो जाएगा। एक एक करके हर चीज डिटेल में आप लोगों को बता रहे हैं, तो एक एक करके हर चीज को डिटेल में समझना और नोट डाउन करते हुए जाना, और जो जो क्वेश्चन हम आप लोगों के लिए छोड़ देंगे उन उन क्वेश्चंस का जवाब आप लोग जो है वो जरूर हमको जो है वो कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बता देना। आई मेरी बात समझ में? ठीक है, चलो तो ये रहा हम लोगों का आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन में आज का बोल रहा है निर्देशन के प्रमुख तत्व हैं, the main elements of direction are. तो एक डायरेक्शन का जो है यानी एक जो directing होता है उसके कितने एलिमेंट्स होते हैं, तो इसके जो है वो चार चार एलिमेंट्स यानी कि चार इसके प्रमुख तत्व होते हैं। कौन कौन? सबसे पहला होता है नेतृत्व यानी कि लीडरशिप, दूसरा होता है हम लोगों का अभिप्रेरण यानी कि मोटिवेशन, तीसरा होता है हम लोगों का संप्रेषण यानी कि संदेशवाहन जिसको इंग्लिश में कम्युनिकेशन बोलते हैं, और सबसे लास्ट में होता है हम लोगों का पर्यवेक्षण यानी कि सुपरविजन बोलते हैं। तो ये पांच, ये चार जो है ये एक जो directing है उसके चार एलिमेंट्स होते हैं। ठीक है, ठीक है सर, चलो ये रहा हमारा सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में बोल रहा है निर्देशन के तत्व हैं, एलिमेंट्स ऑफ डायरेक्शन are. तो हम अभी समझाए थे, तो इसका राइट आंसर होगा इनमें से सभी, क्योंकि पर्यवेक्षण, अभिप्रेरण और नेतृत्व सब इसके एलिमेंट्स होते हैं, सुपरविजन, मोटिवेशन और लीडरशिप सब इसके एलिमेंट होते हैं। ठीक है, डी इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ रहे हैं, बोल रहा है क्वेश्चन नंबर एक मिनट एक मिनट थ्री कहाँ चला गया भाई? हम्म क्वेश्चन नंबर थ्री पे ये बोल रहा है पर्यवेक्षण प्रबंध का स्तर है, the levels of supervisory management is, यानी कि सुपरवाइजर जो है वो कौन से मैनेजमेंट पे पाया जाता है। तो हम सबको पता है जो मैनेजमेंट होता है उसका बेसिकली इस तरीके से जो है वो तीन लेवल्स होता है मैनेजमेंट का, टॉप लेवल, मिडिल लेवल और लोअर लेवल, यानी कि उच्च स्तर, मध्य स्तर और निम्न स्तर। तो ये जो सुपरवाइजर होता है ये निम्न स्तर में पाया जाता है और हम आप लोगों को पहले भी पढ़ाए हैं, ये लोअर लेवल मैनेजमेंट में पाया जाता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। बोल रहा है पर्यवेक्षण है, सुपरवाइजर सुपरविजन is, तो पर्यवेक्षण करना जो है वो एकदम आवश्यक है यानी कि नेसेसरी है, क्योंकि करना होगा भाई, कोई तो हो जो निगरानी रखे, कोई तो हो जो देखभाल करे, कोई तो हो जो कर्मचारियों से अच्छे तरीके से जुड़ के रहे। तो इसके लिए पर्यवेक्षण यानी कि सुपरविजन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, यानी आवश्यक है, नेसेसरी होता है। आगे क्वेश्चन नंबर फाइव में हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फाइव में बोल रहा है पर्यवेक्षण कड़ी है, सुपरवाइजर लिंक is. तो सिंपल सा बात है भाई, हम अभी समझाएं कि ये लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट जो है ये तीन लेवल्स होता है मैनेजमेंट का, top level, middle level, lower level, और इधर नीचे में जो है वो कर्मचारी लोग काम करता है, और सुपरवाइजर जो है वो मिडिल लेवल मैनेजमेंट में पाया जाता है। तो सिंपल सा बात है, अगर एक सुपरवाइजर अगर ये मिडिल लेवल में पाया जाएगा तो वो किसको किसको जोड़ेगा भाई, तो वो कर्मचारी और मिडिल लेवल को जोड़ेगा, क्योंकि वो खुद लोअर लेवल में है। सुपरवाइजर लोअर लेवल में निम्न स्तर में होता है, तो वो किसको किसको जोड़ेगा भाई, मिडिल लेवल को जोड़ेगा और नीचे कर्मचारियों को जोड़ेगा। तो इसका राइट आंसर होगा option number B, employees and middle level, यानी कि ऑप्शन बी कर्मचारी तथा मध्य स्तर को जोड़ा जाता है। और पिछले साल के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया था। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। जी देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स पे क्या बोल रहा है, नेता अधीनस्थों से काम लेता है, the leader take works from subordinates. तो एक नेता जो होता है, एक लीडर जो होता है, अपने सब ऑर्डिनेट्स से यानी अपने लोगों से किस तरीके से काम लेता है भाई, चातुर्य से, यानी कि टैक्टिक टैक्टफुली, यानी कि टैक्टिस तरीके से जो है वो अपना काम जो है वो लोगों से करवाता है, ना कि उन लोगों को डंडे से पीट के, ना ही तो धमका के, ना ही डरा के, नहीं, बल्कि उन लोगों से अपने टैक्टिस से है जो वो काम करवाते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। हाँ, सेवन नंबर पे बोल रहा है ग्रेपेवाइन है, ग्रेपेवाइन is, grapevine को इंग्लिश हिंदी में बोला जाता है अंगूरीमल, ठीक है। अंगूरीमल जो संदेश वाहन होता है वो पाया जाता है अनौपचारिक संदेश वाहन में, यानी कि इंफॉर्मेशन इनफॉर्मल कम्युनिकेशन में जो है वो अंगूरीमल यानी कि ग्रेपेवाइन पाया जाता है, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है प्रभावी संदेश वाहन में बाधा है, there are a hindrance in effective messaging, messaging बोलो या इफेक्टिव कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन करने के लिए क्या क्या है जो प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो भाई भाषा, भाषा बिल्कुल क्रिएट करता है, दूरी बिल्कुल क्रिएट करता है, व्यक्तिगत विभिन्नताएं बिल्कुल भाई लैंग्वेज प्रॉब्लम क्रिएट करता है, डिस्टेंस प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इंडिविजुअल इंडिफरेंसेस डिफरेंसेस सब। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोगों को बोला जा रहा है संदेशवाहन के प्रकार हैं, types of message communications are, यानी आपको ये पूछ रहा है कि एक जो कम्युनिकेशन होता है वो कितने टाइप्स का होता है। तो कम्युनिकेशन यानी संदेशवाहन लिखित भी हो सकता है, मौखिक भी हो सकता है और औपचारिक भी हो सकता है, तो सब हो सकता है। यानी एक कम्युनिकेशन रिटर्न भी हो सकता है, ओरल भी हो सकता है, फॉर्मल भी हो सकता है, ऑल ऑफ this, इनमें से सभी जो है वो हो सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर टेन पे। टेन पे बोल रहा है निर्देशन संबंधित है, डायरेक्शन is related to. तो सिंपल बात है, ये जो बोल रहा है directing जो किया जाता है वो किसके लिए किया जाता है भाई, उच्च स्तर से, मध्य स्तर से, निम्न स्तर से या सभी स्तरों से। बिल्कुल देखो directing करने का जो काम है, देखो टॉप लेवल देगा मिडिल को, मिडिल देगा लोअर को, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो directing जो है वो कर, चलते रहता है और directing का जरूरत सब जगहों पे जो है वो पड़ता है। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है निर्देशन के प्रमुख तत्व हैं, the main elements of direction are. तो अभी पढ़े थे डायरेक्शन का जो है वो चार एलिमेंट्स होता है, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोगों को बोल रहा है निर्देशन की प्रबंध के डॉट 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 दर पर आवश्यकता होती है। Direction is required at the rate, या रेट बोलो या तो फिर बोल सकते हैं लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट, यानी directing करने का काम जो है वो अभी समझाएं, हर लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट का जरूरत पड़ेगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी स्तरों पे इसका जरूरत पड़ता है, चाहे वो टॉप लेवल हो, मिडिल हो या लोअर हो, उच्च स्तर हो, मध्य स्तर हो या निम्न स्तर, सब में जो है इसका जरूरत पड़ता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, हाँ ठीक है हो गया, चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे आगे बढ़ते हैं। ठीक है भाई, थर्टीन पे बोल रहा है निर्देशन है, there is direction, direction is क्या है, तो डायरेक्शन जो है वो सर्वव्यापी है, निष्पादन अभिमुखी है, निरंतर करने वाला कार्य है। बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा डी। एक डायरेक्शन जो होता है वो हम हम लोगों का ओमनीप्रेजेंट भी होता है, परफॉर्मेंस ओरिएंटेटेड होता है, कंटिन्यूअस एक्शन होता है, option D all of these सब होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। फोर्टीन नंबर पे बोल रहा है एक अच्छे नेता में एक अच्छे नेता के निम्नलिखित में से कौन से गुण होने चाहिए, तो इनमें से सब सब क्वालिटी होना चाहिए। There of which of the following quality should be a good leader have, तो एक लीडर के पास सब क्वालिटी होना चाहिए यहाँ से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है समन्वय में संचार की प्रभावपूर्ण पद्धति का होना क्यों आवश्यक है, why is it necessary to have an effective method of communication in business. तो इन सभी के लिए, इन सभी कामों के लिए जो है ऑल ऑफ these, इन सभी कामों के लिए जो है एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन का होना जरूरी है, क्योंकि कम्युनिकेशन होगा तभी आप लोगों का मार्गदर्शन यानी कि लोगों को गाइडेंस कर सकते हो, सूचना दे सकते हो यानी इंफॉर्मेशन दे सकते हो, निर्देश दे सकते हो यानी कि directing दे सकते हो। तो ये सब का होना जो है, इन सब के लिए जो है इफेक्टिव कम्युनिकेशन का होना जरूरी है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पे। सिक्सटीन पे बोल रहा है निर्देशन है, directing is, तो एक directing जो है वो directing करना जो है वो अनिवार्य होता है यानी कि मैंडेटरी होता है। हाँ, मैंडेटरी को ही बोला जाता है कंपलसरी, मैंडेटरी को ही क्या बोला जाता है भाई, कंपलसरी। तो याद रखना directing करना मैंडेटरी यानी कि कंपलसरी यानी कि अनिवार्य कार्य है और करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है, तभी आपका ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अच्छा से चलेगा। पर्यवेक्षक कर्मचारियों का है, the supervisor is employee is, तो एक जो सुपरवाइजर होता है वो एम्प्लॉय लोगों का क्या होता है, मित्र होता है यानी कि फ्रेंड होता है, मार्गदर्शक यानी कि गाइड होता है, इसके बाद निर्दे दार्शनिक यानी कि फिलोसोफर होता है, हाँ जी सब होता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि वो उन सबके साथ मिलजुल के काम करवाता है, काम कराता है, उन लोगों को गाइड करता है, उन लोगों को टेक्निकल सपोर्ट देता है, उन लोग का स्किल डेवलप करने में मदद करता है, तो इसीलिए इनमें से सब। सत्रह हो गया। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पे। अठारह पे बोल रहा है पर्यवेक्षण तत्व है, the supervision supervision element is, तो सिंपल सा बात है, पर्यवेक्षण जो होता है वो निर्देशन यानी कि directing का पार्ट होता है, डायरेक्शन का, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे बोल रहा है अभिप्रेरण साधनों अभिप्रेरणा साधनों के निर्धारण का आधार होना चाहिए, यानी motivation should be the basis of determining resources. तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑल ऑफ this. यानी देखो अभिप्रेरण जो है मोटिवेट आप लोगों के ग्रुप में कर सकते हैं, समूह में, व्यक्तिगत तरीके से और कृत यानी कि एक्ट से, इन तीनों ही तरीके से जो है आप मोटिवेट कर सकते हो। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है भाई, नेतृत्व है यानी कि लीडरशिप is. तो हम अभी बताएं लीडरशिप करना जो है वो आवश्यक है, यानी कि नेसेसरी है, आपको लीडरशिप करना ही पड़ेगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, प्रबंधक होता है, ए मैनेजर is. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक मैनेजर जो होता है वो नेता होता है, यानी कि एक मैनेजर जो होता है वो एक लीडर होता है। इसलिए लीडर होता है भाई क्योंकि वो सारी चीज़ों को जो है वो चलाने का काम करता है। इक्कीस हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन पे। बोल रहा है संदेशवाहन जाल के प्रकार होते हैं, types of messaging networks are, messaging बोलो या इसी को बोला जा सकता है कम्युनिकेशन। तो कम्युनिकेशन नेटवर्क का जो है वो चार जाल होता है, चार प्रकार का जो है वो होता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है प्रभावी संदेशवाहन के लिए आवश्यक है, for effective messaging it is necessary. Effective संदेशवाहन के लिए स्पष्टता होना चाहिए, शिष्टता होना चाहिए, निरंतरता होना चाहिए, सब होना चाहिए भाई। ठीक है, इफेक्टिव कम्युनिकेशन के लिए या मैसेजिंग के लिए भाई क्लियरिटी होना चाहिए, ठीक है, पोलाइटनेस होना चाहिए, कंटिन्यूटी होना चाहिए, ऑल ऑफ this, यहाँ से सब होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो बोल रहा है प्रभावी संदेशवाहन में भाषा का उपयोग नहीं होना चाहिए, language should not be used in effective messaging. अगर आप अच्छा मैसेजिंग करना चाहते हो, अच्छे से लोगों से बात करना चाहते हो, कम्युनिकेशन करना चाहते हो, तो वो आपका जो भाषा है वो अस्पष्ट नहीं होना चाहिए, यानी कि अनक्लियर जो है वो नहीं होना चाहिए। क्लियर है तभी आप लोगों से अच्छा से बात कर पाओगे, अगर वो अनक्लियर है तो आप जो लोगों को बताना चाह रहे हो वो चीज़ लोगों तक जाएगा ही नहीं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा निर्देशक का तत्व नहीं है? Which of the following is not an element of directing. तो directing का पार्ट कौन नहीं है भाई? ट्रांसफर, यानी कि हस्तांतरण जो है ये directing का पार्ट नहीं होता है, क्योंकि ये ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट होता है। इससे पहले के वीडियो में हम आप लोगों को पढ़ाए थे स्टाफिंग वाला चैप्टर में। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे आते हैं। बोल रहा है निम्न में से कौन सा वित्तीय प्रोत्साहन है? Which of the following is a financial incentive. तो वित्तीय प्रोत्साहन है रहतिया प्रोत्साहन, यानी कि स्टॉक इंसेंटिव, इससे जो है वो फाइनेंशियल ग्रोथ मिलता है। छब्बीस हो गया, आगे बढ़ते हैं।
निम्न में से कौन सा संप्रेषण प्रक्रिया का तत्व नहीं है? Which of the following is not an element of communication process? तो भाई कम्युनिकेशन इसका प्रोसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि कम्युनिकेशन तो खुद एक प्रोसेस है, उसके अंदर ये डिकोडिंग, मीडियम, मैसेजिंग रिसिपिएंट को डिकोडिंग, माध्यम, संदेश प्राप्त करता, ये ए हो गया, सी हो गया, डी हो गया, ये सब एलिमेंट है। कम्युनिकेशन एलिमेंट नहीं है, वो खुद एक प्रोसेस है, उसके अंदर एलिमेंट्स आते हैं। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बोल रहा है क्वेश्चन में पद भिन्नता किस प्रकार के संप्रेषण बाधा के अंतर्गत आता है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका संगठित, यानी कि ऑर्गेनाइजेशनल। ठीक है, rank division, rank differences come under which type of communication barrier? तो ये होता है ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर, रैंक रैंक। ठीक है, आगे question number twenty nine, Abraham Maslow की आवश्यकता श्रेणी में सबसे उच्च आवश्यकता का स्तर है। The highest need level in Abraham Maslow's need needs ladders is, सबसे ऊपर में होता है आत्मसंतुष्टि की आवश्यकता, यानी कि नीड ऑफ सेल्फ सेटिस्फेक्शन। अब हम आप लोगों को एक चार्ट दिखा रहे हैं, उसको अच्छा से देखना। ये ये अब्राहम मास्लो के द्वारा बताया गया फाइव मोटिवेशनल कॉन्सेप्ट था। उनका मानना था कि हम लोग हैं मनुष्य लोग, कोई भी काम इन पांच आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ही करता है। सबसे नीचे में होता है, ये देखो ये नीचे है, ये वन नंबर का है, ये टू नंबर का है, ये थ्री नंबर का है, ये फोर नंबर का और ये फाइव नंबर का। ठीक है, आया समझ में? हाँ, अब इसका थ्योरी जब हम आप लोगों को ये चैप्टर का थ्योरी पढ़ाएंगे तब हम यहाँ आप लोगों को ये चीज़ समझा देंगे। अभी बस आप इसको नोट डाउन करके रख लो कि भाई इन्हीं पांच आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जो है वो कोई भी व्यक्ति, हम लोग, आप लोग, कोई भी इंसान इन्हीं पांच नीड्स को पूरा करने के लिए ही मोटिवेट होकर के काम करते हैं। ठीक है, आगे नेक्स्ट है क्वेश्चन पे बोल रहा है संदेशवाहन के संप्रेषण प्रतीकों में बदलने की प्रक्रिया को जाना जाता है। The process of converting message into communication symbols is known as decoding. इसको बोला जाता है डिकोडिंग। ठीक है, यानी कोई आपको कोई कोई बात बोला और आप उसको अपने भाषा में समझ रहे हो, अच्छा इसका मतलब ये होता है, ये कहलाता है डिकोडिंग। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, बोल रहा है नेता होता है, लीडर is, तो एक लीडर जो है वो जन्म भी लेता है और उन्हें बनाया भी जाता है, तो इसका राइट आंसर होगा सी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे क्या बोल रहा है भाई, निर्देशन प्रबंध का पहलू नहीं है, direction is not an aspect of management. ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा अंतर व्यक्तिगत यानी कि इंटरपर्सनल। हाँ, हमको थोड़ा सा डाउट है, मे बी इसका आंसर जो है वो शायद बी भी हो सकता है, तो एक बार थर्टी टू का आंसर आप लोग जरूर चेक करके हमको बताना। हम अपनी तरफ से तो बोल रहे हैं कि सी होगा, लेकिन हम थोड़ा सा कंफ्यूज हैं, मे बी इसका आंसर जो है वो शायद बी भी हो सकता है। ठीक है, देख करके हमको बताना। आगे बढ़ते हैं थर्टी थ्री नंबर पे क्या बोल रहा है भाई, प्रबंधक होता है, मैनेजर is, अभी पढ़े थे एक मैनेजर जो होता है वो नेता होता है यानी लीडर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ जी देखो बोल रहा है निर्देशन के लक्षण कौन से हैं, what are the characteristic of directing. तो यहाँ से सभी एक नेता के इनमें से सभी गुण, सभी क्वालिटी जो है वो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है अब्राहिम मास्लो ने मनुष्य की आवश्यकताओं को कितने भागों में बांटा है? Abraham Maslow has divided human needs into how many parties. तो अभी हम बताएं how many parts, तो अभी बताएं भाई पांच। ऊपर हम लोग इस तरीके से एक ट्रेंगल अभी हम लोग देखें ना भाई, पांच नीड्स था कि नहीं था? हाँ सर बिल्कुल था, वही चीज के बारे में बोल रहा है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है निर्देशन की प्रबंध के स्तर पर आवश्यकता होती है। ये ऊपर रिपीटेड वाला क्वेश्चन है, राइट आंसर होगा डी, सभी जगह directing का जरूरत पड़ता है। अभी अभी ऊपर जो क्वेश्चन पढ़े थे वही है वो। पर्यवेक्षण के महत्व है, the importance of supervision is, तो इनमें से सब सब जो है सुपरविजन का जो है वो महत्व होता है, option number D. Thirty seven हो गया, आगे थर्टी एट पे बढ़ते हैं। बोल रहा है समतल संदेशवाहन में सुझाव का प्रवाह होता है, the flow of suggestion in flat message message vehicles. देखो फ्लैट बोल रहा है तो इसका आंसर ढूंढो फ्लैट, फ्लैट है तो फ्लैट, समतल है तो समतल ढूंढो, समतल, समतल है तो समतल ढूंढो, option number C. Thirty eight हो गया, आगे बढ़ते हैं थर्टी नाइन नंबर पे। बोल रहा है पर्यवेक्षण प्रबंध के कितने स्तर से संबंधित है, how many levels of managements are related to supervision. किस कितने लेवल्स पे सुपरविजन आता है? तो भाई ये थर्ड लेवल पे आता है, थर्ड लेवल पे, यानी how levels नहीं होना चाहिए, यहाँ होना चाहिए था which level, किस लेवल में जो है वो सुपरविजन पाया जाता है, तो लोअर लेवल पे, यानी तीसरे लेवल पे। क्वेश्चन नंबर हो गया हम लोगों का फोर्टी। बोल रहा है अब्राहिम का अभिप्रेरणा का सिद्धांत जो आवश्यकताओं को क्रमबद्ध करता है किसके द्वारा प्रतिपादन किया गया? Who was by whom was the theory of motivation which sorts the needs of propounded. तो अब्राहिम मास्लो के द्वारा जो है वो कहा गया था, इसी को इनहेरिटेंस थ्योरी ऑफ मास्लो भी कहा जाता है, ठीक है। इसके बारे में देखो नीचे थोड़ा सा बताए हैं, स्क्रीनशॉट लेकर के चाहे तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो जब हम इसका थ्योरी पढ़ाएंगे आप लोगों को उस समय हम बताएंगे, ठीक है। आगे question number forty one, forty one पे बोल रहा है उस तरीका का नाम बताइए जो लोगों को अभिप्रेरित करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। The name name the method which is use to motivate people. Peoples को मोटिवेट करने के लिए मोटिवेशन का काम किया जाता है, लोगों को अभिप्रेरित करने के लिए अभिप्रेरण का काम किया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है भाई? बोल रहा है यहाँ पे निर्देशन की प्रकृति होती है, the nature of directing is, तो वो एग्जीक्यूटिव प्रकृति का होता है। किस प्रकृति का होता है भाई? एग्जीक्यूटिव प्रकृति, यानी ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये गलती से यहाँ पे हिंदी इंग्लिश में एग्जीक्यूटिव लिखा गया है, ठीक है, ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी एग्जीक्यूटिव सही होगा।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, बोल रहा है लिखित संदेश वाहन की प्रणाली है, right written message vehicle system is, तो ये दोनों होता है, सामूहिक भी होता है, व्यक्तिगत भी होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं question number forty three forty four पे, अब्राहिम मास्लो का जन्म कब हुआ था? When was Abraham Maslow born? तो देखो यहाँ पे साफ साफ मेंशन है भाई, उन्नीस सौ आठ को इनका जो है वो जन्म हुआ था और उन्नीस सौ सत्तर को इनकी मृत्यु हुई थी। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बोल रहा है पर्यवेक्षण के तत्व हैं, what are the elements of supervision. तो सुपरविजन जो है वो किसके अंदर में आता है? डायरेक्शन के अंदर में आता है, यानी कि पर्यवेक्षण जो है वो निर्देशन के अंदर में आता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है अंगूरी बेल संदेशवाहन होता है, in the in the is the grapevine is message vehicles. Grapevine जो सबसे ऊपर में हम आप लोगों को बताए थे, ये अनौपचारिक संगठन में यानी कि इनफॉर्मल कम्युनिकेशन सिस्टम में पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, संदेशवाहन प्रक्रिया के कदम है, what are the steps of messaging process. Messaging बोलो या इसको बोल सकते हो कम्युनिकेशन प्रोसेस। कम्युनिकेशन प्रोसेस होता है भाई आपका आठ तरीके का, ठीक है, आठ तरीके का। देखो नीचे ड्राइंग के थ्रू बता रही है, आठ तरीका है। सबसे पहला होता है प्रेषक यानी सेंडर, दूसरा होता है संदेश यानी कि मैसेजेज, तीसरा होता है लिपिबद्धीकरण यानी कि एनकोडिंग, चौथा होता है माध्यम यानी कि मीडियम, पांचवा होता है डिकोडिंग यानी कि व्याख्या, छठा होता है रिसीवर यानी कि प्राप्तकर्ता, सातवां होता है फीडबैक यानी कि प्रतिपुष्टि, और बीच में शोर यानी कि कम्युनिकेशन। तो टोटल आठ हो गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमको बोल रहा है अभिप्रेरित कर्मचारियों को परिशोषित किया जाता है, मोटिवेट एम्प्लॉइज are rewarded, धनात्मक यानी कि पॉजिटिव उन लोगों को रिवॉर्ड किया जाता है। लास्ट क्वेश्चन आज का और हो गया खत्म, इतने से ही आपका एग्जाम में जो है वो क्वेश्चन पूछेगा। पर्यवेक्षक तथा अधीनस्थों के बीच होने वाला संदेश वाहन है, तो ये भाई इकहरी होता है यानी कि इकहरी होता है यानी कि what is the communication vehicles between supervisor and subordinate, तो ये सिंगल चेन मैसेजिंग सिस्टम पे जो है मेरा काम करता है, ठीक है। I hope सारा क्वेश्चन समझ में आ गया। क्वेश्चन समझ में नहीं आया है तो जो क्वेश्चन समझ में नहीं आया है एक बार हमको वीडियो के कमेंट बॉक्स पे आप लोग कमेंट करके जरूर बता देना। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन में दिक्कत डाउट है तो हम दोबारा से आप लोगों को वो क्वेश्चन जरूर बता देंगे। अगर आप लोग इतने क्वेश्चन कर लेते हैं तो बस हो गया, एग्जाम में इतने से ही क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा। और प्लस टेलीग्राम में आप लोगों का जो पुराना ग्रुप था वो डिलीट हो हो गया है, नया ग्रुप बनाए हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप चाहें तो वहां से ज्वाइन हो सकते हो।